Flagship Phones Guys, हमेशा से Flagship Phones के segment में हमेशा 2-3 कंपनियों ने ही राज किया है वो है Apple, Samsung और आज के टाइम में OnePlus तो guys, इसी race को आगे बढ़ाने के लिए Samsung ने अपने 3 नए phones लॉंच कर दिये हैं जो की S-Series में लाए करते हैं S20, S20 Plus और S20 Ultra साथ ही साथ सामसंग ने एक पॉनाव डोंच किया जिसका नाम है गालेक्सी जी फ्लिप तो गाइज बात करते हैं इन इस चारो फोन के बारे में देखने क्या इनकी स्पेसिफिकेशन हैं तो चली शुरू करते हैं आज की वीडियो लेट से स्टाटेड अगर हम डिस्प्लेइ में मिलती है आपको 6.91 इंचिस की डिस्प्लेइ थी ए जो की 120 ह् dest पर है और ca이나 Dubai यह यह जिले तो एक दम क्रोटव सिक उफन दॉच है उसके बाद अगर हम बात करें प्रोसेसर से बारे में तो जो इस से वेरिंट 200 आ ए facts 65 प्रोसेसर जो की लेटेस्ट प्रोसेसर 800 सीरीज में लेकिन अगर आप ग्लोबल वेरिंट से तो आपको उसमें एक्जनोस का 990 जो प्रोसेसर वो मिलेगा दोनों ही प्रोसेसर वैसे 7 5500 एमेच्च तीनों ही माश में आपको 25 वार्ट्स चार्जियंग में लेकिन आपको वायलेस चार्जियंग में तो आपको अगर दूसरा फोन वायलेस लीटी आप इसके ऊपर सकते हो चार्ज वह भाज़ाएगा अब बात करगए समय हम गेमरा की तो camera में आपको S20 में 64 Megapixel प्लस 12 Megapixel प्लस 12 Megapixel का triple camera setup जो हो मिलता है S20 Plus में आपको 64 Megapixel प्लस 12 Megapixel प्लस 12 Megapixel और एक 0.3 Megapixel का TOF 3D depth vision camera जो हो मिलता है और अगर हम बात करें S20 Ultra के बारे में तो उसमें तो guys आपको 108 Megapixel का प्राइमेरी कैमरा 48 Megapixel का टेलीपोर्टो लेंस 12 Megapixel का वाइड एंगल camera और 0.3 Megapixel का वही तुई टी ओ एफ 3D depth vision camera जो हो मिलता है और इसमें आपको मैं बता दूँ कि जो S20 Ultra है इसमें आपको 100 X जूम मिलता है जिसमें की 10 X जूम है तो guys इसमें फोटोस तो गजब आने वाली है अब आपको यह चीज बाता दूँ कि इसमें आपको 8K वीडियो रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट जो हो मिलता है तो इसमें आप जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 8K में बात करें guys अगर हम करें니다 मिलता है लेकिन शीज अचीज है कि है कि G इसमें आपको ईवंटी काभी सपोट मिल जाता है बात करें इसमें अपको इन देस्ब्ले मिलता है और आगा लगले चिक्शन घ्ल मिल जातीept तीनों ही फोन में, तो फोन जो है IP68 certified है, यानि कि तीनों ही फोन में आपको water resistance, dust resistance के सब चीज़ें मिल जाएंगी ओके तरह गर हम बात करें इसके variants के अबारे में तो जो S20 है, उसमें आपको 8GB और 12GB RAM का variant मिलता है और उसमें आपको 128GB के internal storage मिलती है, अगर हम बात करें S20 Plus के बारे में तो उसमें भी आपको 8GB और 12GB RAM का support मिलता है और 128GB के internal storage बिल्कुल सेम S20 के तरह, अगर हम बात करें S20 Ultra के बारे में तो उसमें आपको 12GB RAM और 16GB RAM का variant मिलता है जो कि पहली वार किसी phone में है, और उसमें आपको over 512GB तक का support मिलता है internal storage में अब बात करेंगर हम pricing के बारे में तो जिसके S20 के price है वो आपके $999 है, जो S20 Plus है उसका $1199 है और जो S20 Ultra है उसका price जो है वो $1199 है, यह guys USA के prices हैं तो इडिया पे देखते हैं कैसे differ करेंगे ओके तब बात कर लेते हैं Samsung के नई folding phone के बारे में जिसका नाव है Samsung Galaxy Z Flip तो उसमें आपको 6.7 इंचिस की display मिलती है जो की foldable है, super AMOLED है और पिछली बार की तरह इसमें कोई plastic की covering है वो नहीं मिलती है screen पे इसमें thin glass की protection जो दी वी है और इसमें आपको Corning Gorilla Glass का जो है protection मिलती है backside में अब बात कर लेते हैं guys इसके storage के बारे में तो इसमें आपको 8GB RAM और 256GB की storage मिलती है foldable phone है guys इसमें आपको छोटी सी screen मिलती है आगे की तरफ जिसमें आपको 1.1 इंचिस की display है उसमें आपको time और notifications बगएर जो है मिल जाएंगे अब बात कर लेंगे इसमें camera के बारे में तो इसमें आपको dual camera setter जो है मिलता है इसमें आपको 12 plus 2 megapixel camera मिलता है और front camera के अगर हम बात करें तो इसमें आपको 10 megapixel camera मिलता है और battery में अगर आप देखो तो इसमें 3300 mAh की battery है 25 watts की charging है और इसमें wireless charging भी support करता है pricing के बारे में अगर हम बात करेंगा इस तो इसकी जो pricing है वो 1380 dollars है जो कि USA की pricing है और अब इसका कुछ idea नहीं है कि इंडिया में कब तक launch होगा ठीक है तो जो भी pricing होगी वो थोड़ी बहुत differ करती है अगर आपको यह वीडियो कैसे लगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना हमारे जैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको और भी ऐसी वीडियो मिलती रहें तब तक के लिए goodbye and take care